Kanpur में बीजेपी प्रत्याशी Ramesh Awasthi के समर्थन में गुरुवार को रोड शो करने पहुँचे अंतर्राष्ट्रीय रेसलर the great Khali ने दावा किया कि इस बार Kanpur में बीजेपी पाँच लाख से ज्यादा वोटों के अंतर जीतेगी। साथ ही उन्होंने कहा कि मोदी सरकार के नेतृत्व में देश तेजी से तरक्की कर रहा है और भारत विकसित देशों की श्रेणी की ओर बढ़ रहा है। Khali ने कहा कि पिछले 10 सालों में देश में सनातन संस्कृति मजबूत हुई है और आपसी भाईचारा बढ़ा है, इसलिए मोदी सरकार 400 से ज्यादा सीटें जीतकर हैट्रिक लगाने जा रही है। उन्होंने Kanpur नगर संसदीय सीट के बीजेपी प्रत्याशी Ramesh Awasthi के समर्थन में करीब 5 किलोमीटर लंबा रोड शो किया।
और पूरे हिंदुस्तान में जा रहा हूं मैं, जो देश के लिए समर्पित है, देश के लिए जो काम कर रहे, जो समाज के लिए काम कर रहे, सो उनके साथ हम खड़े हैं, क्योंकि हम खुद भी एक आ, देशभक्त है समझता हूं मैं अपने आप को, क्योंकि अगर राष्ट्र है तो सब कुछ है, अगर राष्ट्र नहीं है तो कुछ नहीं है। सो ये जो रमेश जी तुम्हारे बहुत पुराने मित्र है, मेरे भाई है, और उनके लिए तो मैं पहले भी आया था और अभी भी आया हूं और आगे जरूरत पड़ेगी फ्यूचर पे फिर भी आऊंगा। सो बहुत अच्छा एक समाज सेवा कर रहे हैं और मेरे को पूरा एक विश्वास है कि जो यहाँ Kanpur की जनता है भारी वोटों से जिताएंगे और मोदी जी के जो आ, हाथ है और मजबूत करेंगे, ताकि जो बचे हुए काम है कुछ राष्ट्र के लिए, हित के लिए, ताकि वो पूरे होंगे इस बार।
जिस तरह से प्रधानमंत्री जी के पूरे दस साल सरकार चली है, किस तरह की नीतियां रही, जिस तरह से उन्होंने खेल को बढ़ावा दिया है, देश का मान बढ़ाया, क्या कहना चाहेंगे?
देखो, ये आ, जो एक प्रधानमंत्री जी ने जो देश का एक गौरव बढ़ाया है, पहले हम देखते थे जब फॉरेन कंट्री में जाते थे, चाहे हम खुद जाते थे चाहे हमारे प्रधानमंत्री जी जाते थे, तो एक बड़े एक कोने पे खड़े करते थे उनको, और बड़े एक थर्ड, थर्ड वर्ल्ड से जैसे आए कोई प्रधानमंत्री, उस नजर से देखते थे। और आज की डेट पे देखो आप दस साल पे कहां से कहां ले गए मतलब हमारा अपना हिंदुस्तान को। जो लोग पूछते नहीं थे वही लोग छाते पकड़ के हमारे प्रधानमंत्री जी के पैर छू के उनसे एक मार्गदर्शन मांग रहे हैं। तो कितनी प्राउड की बात है पूरे हिंदुस्तानियों के लिए, सारे हिंदुस्तानियों का एक सिर गौरव से ऊंचा करा है। सो बहुत अच्छा काम कर रहे देश के लिए और जो एक इंटरनेशनली भी उन्होंने बहुत अच्छे एक रिलेशन बनाए हैं। और जैसे पहले जैसे बोलते थे कि भी हर बात बात पे पाकिस्तान बोलते थे हम तो मिसाइल चला देंगे, हम तो ये कर देंगे, ये कर देंगे। अब बोल के देखे, अब अब बोल के देखे तो ये मतलब कि काम करने का तरीका और काम करने का तरीका, एक जज्बा और उनकी जो टीम है, मतलब ये नहीं कि भी मतलब अकेले, मतलब अकेले तो है ही है। जब जैसे जैसे बोलते हैं ना, जब एक लीडर मजबूत होता है, लीडर में मेहनत करता है, देश के लिए समर्पित होता है, तो जो उनकी इर्द गिर्द टीम है वो भी सब लोग मतलब मेहनत करते हैं। उनको पता है कि हमारा लीडर रात दिन मेहनत कर रहा है तो हमारा और पूरे।
गाड़ियों के काफिले और बीजेपी कार्यकर्ताओं के हुजूम के साथ खुली जीप पर सवार द ग्रेट खली निकले तो उनकी एक झलक पाने के लिए लोग बेताब थे। उनका काफिला देवनगर होते हुए आचार्य नगर, संगीत सिनेमा चौराहा, हीरागंज, आनंद बाग चौराहा, प्रेम नगर, सीसामऊ बड़ा चौराहा, रामबाग, ईदगाह, बजरिया थाने के सामने से टूटी मस्जिद चौराहा, ब्रह्मनगर चौराहा, भदौरिया चौराहा, लेनिन पार्क स्थित सीसामऊ के बीजेपी कार्यालय पहुंचकर समाप्त हुआ। इस दौरान द ग्रेट ने बीजेपी प्रत्याशी Ramesh Awasthi के लिए लोगों से अधिक से अधिक संख्या में वोट करने की अपील की। आपको बता दें कि द ग्रेट खली का रमेश अवस्थी से पुराना और दोस्ताना रिश्ता है, जिसे वो कई मौकों पर जाहिर भी कर चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय रेसलर द ग्रेट खली ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तारीफ करते हुए कहा कि 10 साल पहले जब हमारे देश के प्रधानमंत्री किसी भी देश में जाते थे, तब वो वहां किसी कोने में हाथ जोड़े खड़े नजर आते थे, लेकिन आज के समय में जब भी हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किसी भी देश में जाते हैं तो वहां पर लोग उनके लिए छाता लेकर खड़े रहते हैं और उनके पैर छूते हैं, साथ ही उनसे मार्गदर्शन भी लेते हैं। द ग्रेट खली ने कहा कि Kanpur के लोगों के अंदर काफी ज्यादा जोश देखने को मिल रहा है। उन्होंने कहा कि बीजेपी प्रत्याशी Ramesh Awasthi के लिए लोगों के दिल में काफी प्यार देखने को मिल रहा है। Kanpur की जनता इस बार वोटिंग वाले दिन का इंतजार कर रही है। पिछली बार जो भी कसर रह गई थी, इस बार वो सारी कसर पूरी कर देनी है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो 400 पार का नारा दिया है, वो इस पूरा होने ही वाला है। द ग्रेट खली ने एक सवाल के जवाब में कहा कि बीजेपी सरकार के कार्यकाल में विकास की बयार चल रही है। घर घर शौचालय बनवाए गए हैं, लोगों के घरों में गैस सिलेंडर और गांव-गांव बिजली पहुंचाई गई है।
साथ ही सड़कों का विकास भी काफी तेजी से हुआ है। इसके अलावा इस सरकार में लोगों को रोजगार भी मिले हैं। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार में धारा 370 हटाई गई और राम मंदिर का निर्माण हुआ, जो ऐतिहासिक है। द ग्रेट खली ने कहा कि अपने देश की सरकार खेल को बढ़ावा देने के लिए काफी फंड देती है। इतना फंड किसी और देश की सरकार नहीं देती है। मैं खुद अमेरिका में रहा हूं। मैं वहां के खेल को बहुत नजदीक से देखा है। भारत में ही खिलाड़ियों को पैसा, नौकरी और पदक के साथ-साथ बहुत प्यार दिया जाता है, जबकि अन्य देशों में ऐसा बिल्कुल नहीं है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।